आमतौर पर चिड़िया घर में लोग मनोरंजन और जानवरों को देखने के लिए जाते हैं। चिड़िया घर को इंग्लिश में zoo और शुद्ध hindi में पशु वाटिका भी कहते हैं। देखा जाए तो चिड़िया घर जानवरों के लिए किसी जेल से कम नहीं है। खुले आसमान के नीचे आज़ाद बड़े बड़े जंगल में रहने वाले जानवरों को यहाँ पर छोटी से पिंजरे में कैद कर रखा जाता है, लेकिन इससे जानवरों को कुछ फायदा भी होता है। लुप्त हो रहे जानवर या जंगल में बीमारी से मर जाने वाले जानवरों का यहाँ पर विशेष ख्याल रखा जाता है और समय रहते उनकी बीमारी का इलाज किया जाता है और यहाँ पर ये जानवरों की तस्करी करने वाले शिकारियों से भी बच जाते हैं। आपको क्या लगता है, खुले आसमान के नीचे पूरे जंगल में घूमने वाले जानवरों को चिड़िया घर के छोटे से पिंजरे में बंद करके रखना सही है या गलत? कमेंट में ज़रूर बताएं। तो करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो को अंत तक देखें। चिड़िया घर number ten, Sakkarbaug zoological park, Gujarat. Gujarat के जूनागढ़ में स्थित इस चिड़िया घर को सक्करबाग चिड़िया घर के नाम से जाना जाता है। इसे अठारह में स्थापित किया गया था। ये पार्क 490 एकड़ में फैला हुआ है। इस चिड़िया घर में एशियाई शेरों की लुप्त हो रही प्रजाति को बचाने का प्रयास किया जा रहा है। यहाँ पर जानवरों की कई दुर्लभ प्रजातियां भी देखने को मिलेंगी, जैसे भारतीय गौर, मालाबार गिलहरी, अफ्रीकन बंदर और हरे तीतर, जो मैसूर के चिड़िया घर से यहाँ लाए गए हैं। यहाँ पर लगभग 1300 जानवर हैं। यहाँ हर साल कुछ 10 लाख टूरिस्ट घूमने आते हैं। ये पार्क सुबह आठ बजे खुलता है और शाम साढ़े चार बजे बंद हो जाता है। वेडनेसडे को यह पार्क बंद रहता है। बात करें एंट्री की फीस की, तो एडल्ट के लिए बीस रुपये और बच्चों के लिए पाँच रुपये की टिकट है। चिड़िया घर number nine, G B Pant high altitude zoological park, Uttarakhand. Uttarakhand में स्थित नैनीताल का चिड़िया घर एक प्रमुख पर्यटक प्लेस है। इस पार्क का नाम भारत के स्वतंत्रता सेनानी पंडित गोविंद वल्लभ पंत के नाम पर रखा गया। करीब 11 एकड़ में फैले इस चिड़िया घर में कई पशु पक्षी मौजूद हैं। यह पार्क शिवालिक पहाड़ियों के बीच 6000 फीट की ऊंचाई पर है। इस चिड़िया घर में रॉयल बंगाल टाइगर, तिब्बती भेड़िया, हिमालयन भालू, बाकिंग हिरण, तेंदुए, बिल्ली, रेड पांडा, जापानी मकाक और सांभर जैसे कई जानवरों को देखा जा सकता है। इस चिड़िया घर में पाँच से बारह साल के बच्चों के लिए एंट्री फीस पचास रुपये है और तेरह से साठ वर्ष के लोगों के लिए सौ रुपये है। अगर आप यहाँ पर वीडियो शूट करना चाहते हैं तो आपको अलग से पच्चीस रुपये देने होंगे। ये चिड़िया घर थर्सडे को बंद रहता है। बात करें यहाँ की टाइमिंग की, तो ये पार्क सुबह दस बजे खुलता है और शाम पाँच बजे बंद हो जाता है। चिड़िया घर number eight, Padmaja Naidu Himalayan zoological park, West Bengal.
जलपाईगुड़ी के पास दार्जिलिंग एक बहुत ही खूबसूरत शहर है, जहां पर ऊंचे ऊंचे हरे भरे पहाड़ और पहाड़ों के बीच संकरी सड़कें देखने को मिलेंगी। यहाँ इस चिड़िया घर के अलावा और भी घूमने के लिए कई प्लेस हैं। दार्जिलिंग के चिड़िया घर को दुनिया के प्रतिष्ठित चिड़िया घरों में शामिल किया गया है। इसे अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड अर्थ हीरोज का अवार्ड भी मिल चुका है। दार्जिलिंग भारत के पश्चिम बंगाल का एक नगर है। यहाँ की दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे यूनेस्को की विश्व धरोहर है। यह पार्क बर्फीले तेंदुए और लाल पांडा के लिए फेमस है। यहाँ आप साइबेरियन बाघ और तिब्बतियन भेड़िए को भी देख सकते हैं। इसकी स्थापना 1878 में हुई थी। सड़सठ एकड़ में फैले हुए इस चिड़िया घर में आपको कई पशु पक्षी देखने को मिलेंगे। थर्सडे को छोड़कर ये पार्क बाकी के सारे दिन खुला रहता है। यहाँ पर कैमरा ले जाने के लिए आपको दस रुपये अलग से देने पड़ेंगे। चिड़िया घर number seven, Nandankanan zoological park, Odisha. Odisha के भुवनेश्वर में चार किलोमीटर में फैला ये चिड़िया घर विश्व के प्रसिद्ध चिड़िया घरों में से एक है। इसे उन्नीस सौ उन्यासी को आम लोगों के लिए खोला गया। नंदनकानन चिड़िया घर की प्राकृतिक सुंदरता देखने के लिए लोग देश विदेश से यहाँ आते हैं। फाइनेंशियल ईयर 2018 से 2019 के बीच यहाँ 30 लाख से ज़्यादा लोग घूमने आए थे। यहाँ कई प्रकार के जंगली जानवर और कुछ दुर्लभ पेड़ पौधे देखे जा सकते हैं। यहाँ पर 126 प्रजाति के जानवर रहते हैं, जिनका खास ख्याल रखा जाता है। यहाँ पर 2500 से ज़्यादा पशु पक्षी रहते हैं, जिनमें से मुख्य हैं जंगली सुअर, हिरन, ratel, mongoose, Indian porcupine, common palm civet, jackal, जंगली बिल्ली। ये चिड़िया घर मंडे को छोड़कर बाकी सारे दिन खुला रहता है। खुलने का समय है सुबह आठ बजे और बंद होने का समय शाम छः बजे का है। यहाँ की एंट्रेंस फ़ी तीन से बारह साल के बच्चों के लिए दस रुपये और बारह साल से बड़े लोगों के लिए पचास रुपये है। चिड़िया घर number six, Assam state zoo, botanical garden, Assam. Guwahati में स्थित असम राज्य के चिड़िया घर की स्थापना सन उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। यह पूर्वोत्तर राज्य का सबसे बड़े चिड़िया घर में से एक है, जो लगभग 432 एकड़ में फैला हुआ है। यहाँ पर आपको देश विदेश से लाए गए पशु पक्षी भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आठ सौ पचानवे से ज़्यादा पशु पक्षी हैं, जिनमें से मुख्य हैं Indian rhinoceros, tiger, clouded leopard, golden langur, hoolock gibbon, serow, elephant, Himalayan काला भालू और दुनिया में पाया जाना वाला सबसे छोटा जंगली सुअर पिग्मी हॉग भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर हर साल लगभग चार से पाँच लाख टूरिस्ट घूमने आते हैं और यहाँ की सुंदरता देखते ही बनती है। ये पार्क सुबह सात बजे खुलता है और शाम साढ़े चार बजे बंद हो जाता है और हफ्ते में फ्राइडे को ये पार्क बंद रहता है। बात करें एंट्री फीस की तो एडल्ट के लिए तीस रुपये, पाँच से बारह साल के बच्चों के लिए दस रुपये और पाँच साल से छोटे बच्चों के लिए फ्री है।
chidiyaghar number five, Thiruvananthapuram zoological park, Kerala. Kerala के थिरुवनंतपुरम में त्रिवेंद्रम चिड़िया घर भारत के सबसे पुराने चिड़िया घर में से एक है। यहाँ की प्रकृति देखने में बहुत सुंदर लगती है। पचपन एकड़ में फैला इस पार्क की स्थापना अठारह सौ सत्तावन में हुई थी। यहाँ अफ्रीकन शेर, मेंड्रिल बंदर और विदेशी पक्षी भी हैं। यहाँ पर नीलगिरी लंगूर, भारतीय गैंडा, एशियाई शेर, हाथी, royal Bengal tiger, monitor lizard, bamboo pit viper snake मुख्य हैं। यहाँ जानवरों की बयासी प्रकार की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। यह पार्क मंडे को छोड़कर बाकी के सारे दिन खुला रहता है। इसके खुलने का समय सुबह नौ बजे और बंद होने का समय शाम साढ़े पाँच बजे का है। chidiyaghar number four, Nehru zoological park, Hyderabad. 380 एकड़ में फैले इस पार्क की स्थापना उन्नीस में हुई थी। यहाँ पर दुर्लभ प्रजाति के शेर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको दूसरे देशों से लाए गए जानवर भी देखने को मिलेंगे। कई एकड़ में फैला ये चिड़िया घर देखने में बेहद खूबसूरत लगता है और यहाँ पर आप अपनी गाड़ी से भी घूम सकते हैं। यहाँ पर पेड़ पौधों की भी बहुत प्रजातियाँ हैं और बच्चों के मनोरंजन के लिए भी यहाँ बहुत कुछ है। यहाँ पर पशु और पक्षियों की सौ से भी ज़्यादा प्रजातियाँ हैं और ग्यारह सौ से ज़्यादा जानवर हैं, जिनमें से मुख्य हैं Indian rhino, Asiatic lion, Bengal tiger, panther, Indian elephant, slender loris, python, deer, antelopes और बर्ड्स। यह पार्क मंडे को छोड़कर बाकी सारे दिन खुला रहता है। बात करें नॉर्मल एंट्री फीस की तो एडल्ट के लिए पचास रुपये, तीन से दस साल के बच्चों के लिए तीस रुपये और अगर आप वहाँ फ़ोटो या फिर वीडियो बनाना चाहते हो तो इसका आपको अलग से चार्ज देना होगा, जो सौ से पाँच सौ रुपये तक हो सकता है। chidiyaghar number three, Shri Chamarajendra zoological garden, Karnataka. ये चिड़िया घर कर्नाटक के मैसूर में स्थित विश्व के सबसे पुराने चिड़िया घरों में से एक है, जिसकी स्थापना अठारह सौ बानवे में शाही संरक्षण में हुई थी। इस चिड़िया घर में पचास से भी ज़्यादा जानवरों को लाकर रखा गया था। यहाँ पाए जाने वाले मुख्य जानवर हाथी, सफ़ेद मोर, दरियाई घोड़े, गैंडे, tiger, jaguar, hippo, rhino, leopard हैं और देश विदेश के कई हिस्से से अलग अलग प्रजाति के जानवरों को लाकर रखा गया है। इस पार्क में 80 से ज़्यादा जानवरों की प्रजातियां हैं। इस चिड़िया घर में करंजी झील है, जहां पर बड़ी संख्या में पक्षी आते जाते रहते हैं। यह पार्क एक सौ सत्तावन एकड़ में फैला हुआ है। यहाँ पर 30 लाख से अधिक टूरिस्ट हर साल घूमने आते हैं और आप यहाँ से जानवरों को अडॉप्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर शुतुरमुर्ग, एनाकोंडा, मगरमच्छ, स्टार स्टड कछुए भी देखे जा सकते हैं। यह चिड़िया घर सुबह साढ़े आठ बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक खुला रहता है। और बात करें यहाँ की एंट्री फीस की तो एडल्ट के लिए पचास रुपये, पाँच से दस साल के बच्चों के लिए बीस रुपये है। मंगलवार को छोड़कर यह चिड़िया घर बाकी के सारे दिन खुला रहता है।
chidiyaghar number two, national zoological park, Delhi. Asia के सबसे अच्छे चिड़िया घर में से एक दिल्ली के पुराने किले के पास स्थित दिल्ली का चिड़िया घर भी है। इस चिड़िया घर को उन्नीस सौ उनसठ में बनाया गया था और इस चिड़िया घर का डिज़ाइन श्रीलंका के मेजर वाइनमैन और जर्मनी के कार्ल हेगलबेक ने बनाया था। इस चिड़िया घर में एक लाइब्रेरी भी है जिसमें आप इस चिड़िया घर और पशु पक्षी के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ये चिड़िया घर 214 एकड़ में फैला हुआ है। यहाँ पर 22,000 जानवरों की स्पीशीज़ और 200 प्रकार की पेड़ों की प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, अफ्रीका से लाए हुए पशु पक्षी को भी देखा जा सकता है। यहाँ पर आपको चिंपांजी, हाथी, शेर, वाइट टाइगर, लेपर्ड, भालू, मगरमच्छ, जिराफ, जेब्रा, सांप जैसे पशु पक्षी देख सकते हैं। बात करें इस पार्क की टाइमिंग की तो ये 9 बजे खुलता है और शाम 5 बजे तक बंद हो जाता है और हर फ्राइडे ये चिड़िया घर बंद रहता है। जानते हैं यहाँ लगने वाले टिकट के बारे में तो एडल्ट के लिए अस्सी रुपये, पाँच साल तक के बच्चों के लिए फ्री, पाँच से बारह साल के बच्चों के लिए चालीस रुपये और साठ साल के ऊपर सीनियर सिटीज़न के लिए चालीस रुपये है। चिड़िया घर number one, Arignar Anna zoological park, Chennai. इस चिड़िया घर को पहले मद्रास zoo के नाम से जाना जाता था, फिर बाद में इसका नाम बदलकर तमिल के नेता अरीनगर अन्ना के नाम पर रख दिया गया। भारत के दक्षिण का ये चिड़िया घर बहुत लोकप्रिय और प्रसिद्ध है। तेरह सौ एकड़ में फैला यह चिड़िया घर भारत का सबसे बड़ा चिड़िया घर माना जाता है और ये भारत का पहला चिड़िया घर भी है। इसकी स्थापना 1855 में हुई थी। 2018 की रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ पर 160 से ज़्यादा पशु पक्षियों की प्रजातियां पाई जाती हैं और 2500 से ज़्यादा जानवर यहाँ पर रहते हैं, जिनमें मुख्य हैं हिमालयन भूरे भालू, शेर, बाघ, हाथी, जिराफ और इसके साथ आपको यहाँ पर 2500 से ज़्यादा पेड़ पौधों की प्रजाति भी देखने को मिलेगी, जिनसे ये पार्क देखने में और भी खूबसूरत लगता है। यहाँ पर देश विदेश से टूरिस्ट्स आते रहते हैं। 2019 से 2020 फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पर उन्नीस लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ तेरह टूरिस्ट यहाँ घूमने आए थे। बात करें यहाँ की एंट्री फीस की तो दो साल से नीचे के बच्चे के लिए कोई फीस नहीं है। दो से दस साल के बच्चे के लिए यहाँ दस रुपये और दस साल से बड़े लोगों के लिए तीस रुपये है। और बात करें इसकी टाइमिंग की तो यह पार्क सुबह नौ बजे खुलता है और शाम पाँच बजे बंद हो जाता है। दोस्तों, ये थे भारत के कुछ प्रमुख चिड़ियाघरों के बारे में वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। बाय, टेक केयर, जय हिंद।